तैयार है हमारे साथ एक खास महमान कार्णियन कैपिटल एडवाइजर्स के विकास खेमानी साब हमारे साथ कारेक्टर में हो रहा है शामिल और बाजार की उठापटक में उनसे डाइरेक्शन लेने की हमें है जरूत है विकास जी बहुत-बहुत स्वागत है आपका धन्यवा तो जो था कि नेटो फोर्सेस उस पर वापस काउंटर अटेक करेंगे कि नहीं हो रहा है और यह भी हो सकता है कि अरश्या में जो सेंक्शन हो करें लगे हैं वह तो है उनकी इकनोमी पर इतना कोई इंपेक्ट होगा निको मुझे लगता है वह तो एक अच्छी बात है पर यह जो सिच्वेशन है यह मेरा मानना है कि आज युक्चू कि थोड़ी हम शॉर्ट कवरीं देख रहे हैं यह सिच्वेशन कभी ओवर्नाइट पूरी होती नहीं है इसमें मुझे लगता है कुछ न कुछ नीज फ्लो अभी चालू रहेगा इतना बड़ी कॉंफिक के बाते कभ तो मेरा मानना है कि इस चीज को एक ऐसे उसक्राइब करना चाहिए ताकि invest नीट की तरह यूज करना चाहिए नहीं कि इससे गभराना चाहिए कि मोका है सो रुपे हैं पैसा लगाने के मेरे पास एक्विटी में इस वक्त कितना इस वक्त लगा लेना चाहिए पूरे थाल के अंदर कुछ न कुछ इवेंट आते रहेंगे तो मेरा मानना है कि इस तरह के इवेंट जब आते हैं जब भी एक्सेलरेड़ वोलेट्रेटी होती हैं तो आप डाल सकते हैं तो मेरे को मानना है अगर आप आज 100 रुपया लगाना चाहते हैं तो आपको 40-50 पर 30 लगा देना चाहिए और इनों अगले जोगी दो चाहते हैं और थोड़ा मुझे लगता है आने वाले समय में भी कुछ ने कुछ ऐसे मूख्य मिलते रहेंगे क्योंकि यह साल में बले वो फैट की बात को लेके हो इंटरेसे को लेके हो कुछ में कुछ एक मुझे लगता है माहूल बना रहेगा यह ऐसा नहीं है कि यह साल को यह जो किसले अपने 2020 में देखा था उस तरह के कोई रनवे मार्केट नहीं होंगे तो हड़बड़ी ना करें जल्दी ना करें पर ऐसे मुख्य है उसमें आप गबराए बिना पैसे डालते रहें और ऐसे मुख्य मैं इस क साल का अपडेट लिया था ओर लुक लिया था आपने बहुत क्लियल ही बोला था कि बहुत ज्यादा बुलिश होने की ज़रूत नहीं यह साल डिग्रेडिंग का है डिरेटिंग का है रइट तो अलग-अलग कारण से तो जो जो चारण के वज़े से आप मार्केट की वो यह ता कि है थोड़ी गोड़िटी को ड्रॉफ करेंगी इंट्रेसिस बढ़ाएंगी उसका जब जब वहता है थोड़ा सा एक impact शौट तरमिश होगा क्योंकि मेरा मानना है कि लॉंक्तम उसका इंडिया मैं नहीं होगा क्योंकि हमारी इंडिया के इपेंडनेंस अभी यूएस टॉलर पर यूएस इंटरेट्स तर काफी हद तक कम होती जा रही है दिने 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 पर वो एक शौट तम मार्केट में वोलेटेटी उसकी आ सकती है इक्रोमिक इंपेक्ट नहीं होगा तो वो अभी भी बाकी है वो शायद अभी भी हमें थोड़े इंफलेशनरी नतीजें हैं वो दिखते रहेंगे उसके अराउंड को बनते रहेगा और आप देखेंगे तो मुझे लगता हो सकता कुछ सेक्टर के किमाही नतीजों में उनका एक इंपेक्ट देखने को मिल जाए तो तो मैं यह कहूंगा कि यह एक दूसरा अनेश्पेक्टेड इवेंट आया उसका मार्केट में वोलेटेटी आई उससे जो भी अभी स्टेबिलिटी वापस आ जाएगी पर इसमें यह कुछ होने के जरूरत नहीं है कि अभी वापस मुझे लगता है यही एक दो रहेगा अगले इन दो क्वाटर में की मार्केट सोला साड़े सोला हजार से साड़े साथा अथा हजार के बीट में कंसोलिडेट होता रहेगा एंड उस हिजाब से आप अपने इस साल के नजरिये से चूंकि आप लेकेंगे कि अगर दो आपने के तीन-चार साल के अगर व्यू के इसाब से इन लेवल पर आप निवेश करने के सोचे तो सोला साड़े सोला जार अच्छी रहें जहां दीमेने में आप चालिस-पजास परसंट पैसा लगा सकते हैं अब बड़ा सावल यह कि पैसा लगाना का है विगाज जी क्या ऐसे कुछ थीम्स कोई ऐसे सेक्टर्स हैं जो आपको दिख रहे हैं जहां पर इस माहूल में पैसा लगाना ज्यादा बैतर होगा पैसा लगाना चाहिए क्योंकि पैसा लगाना चाहिए एक होती समय के बार कंसोलिडेट होके बाहर लिगल रही है उनके अर्निंग गोथ की चाजेक्टरी इंपू हो रही है एंके साइकल मोर और लेस बिहाइंड हो गई है तो मुझे लगता है एक आने वाले समय में बैंकि टेक्नोलोजी सर्विसेस के लिए उनमें अभी यह जो अभी कर्रेक्शन दिया है एक होती होल्डन अपॉर्चिनिटी है सब बैंक आप लेकिंगे तो आइटी सर्विसेस के शेर तीस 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 परतिसत कम हो गए हैं तो यह बहुत बड़ा मुसमारा मोका है क्यों इसमें कोई संदेग नहीं है कि उस सेक्टर में अर्निंग रोथ आएगा और वैंट क्रेट होगा तो मेरे को लगता हो यह सेक्टर में लेवरेज की सिच्वेशन पूरा होता है हर तरीके से बहुत अच्छा सेक्टर है तो इस समय में आप बिना गबड़ाएं इसमें पैसा लगा सकते हैं कि कुछ और सेक्टर के अंदर जैसे आपको तो रियल स्टेट ऐसा सेक्टर है जिसके अंदर बहुत बड़ी चेंज हो रही है एक तो सेक्टर में रिफॉर्म हुआ है रेदा के बाद में दूसरा डिमांड महौल जो है बहुत अच्छा निकल रहा है क्योंकि इकनोमिक जैसे बढ़ रही है नोकरियां क्रेट हुआ ही आइटी सेक्टर में मैंकिंग सेक्टर में तो उसके वज़े से डिमांड सेक्टर के अंदर बढ़ रही है इंट्रेस की तरकम है तो मुझे लगता है यह 18 साल के निजरे से इस सेक्टर को देखके इसमें इसमें बहुत बढ़ी कमाई कर सकते हैं इसमें जो छोटी-छोटी कंपनिया है वाने वाले सेमें में बहुत बढ़ी बन जाएंगी ऐसा मेरा मानना है यह देर सारे आपके लिए मोखें बैंक्स, आई-टी, रियल स्टेट यह सेक्टर से जहां पर आपको इस गिरावट में दीमें दीमें करनी चाहिए खरीदारी विकास जी बहुत बहुत धन्यवाद आपका हमें समय देने के लिए और बाजार पर अपनी राय देने के लिए तो दीमें दीमें पैसा लगाएं यह है राय विकास खेमानी साब की तरफ से